Jai Hind, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम एक ऐसे मुद्दे के बारे में बात करेंगे जो orop से जुड़ा हुआ है। orop 1 की घोषणा के बाद पेंशन का रिवीजन हो चुका था। सभी पेंशनर्स रिवाइज्ड orop की पेंशन ले रहे थे। इसी बीच orop 2 की भी घोषणा हो जाती है और जैसे ही orop 2 की पेंशन को इम्प्लीमेंट करने का समय आता है, तब बैंकों की आँखें खुलती है कि पेंशनर्स की orop 1 में पेंशन गलत फिक्स हो चुकी थी। अब जुलाई 2014 से फरवरी 2023 तक कुल मिलाकर चार लाख अठहत्तर हजार दो सौ छियालीस रुपये की Recovery के लिए बैंक ने पीसीडीए को लिखा है, अप्रूवल मांगा है कि आप हमें सैंक्शन दो, हम एक पेंशनर की चार लाख अठहत्तर हजार दो सौ छियालीस रुपये की पेंशन, जो कि जुलाई 2014 से फरवरी 2023 तक एक्स्ट्रा बैंक द्वारा दे दी गई थी, उसकी Recovery करना चाहते हैं। असल में मुद्दा क्या है, इसके बारे में मैं आगे इस वीडियो में आपको कंप्लीटली समझाऊँगा। गलत पेंशन फिक्सेशन का नतीजा एक पेंशनर को भुगतना पड़ रहा है, तो क्या ये पेंशन Recovery हो सकती है, इसके बारे में भी आपको बताऊँगा। तो आइए सबसे पहले हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का वो Recovery लेटर देख लेते हैं, समझ लेते हैं जो बैंक ने पीसीडीए को भेजा है और एक कॉपी पेंशनर को भी भेजी है। देखिए, यही वो लेटर है जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने the account officer pensions office of the PCDA pension Allahabad को लिखा है और यह लेटर 28 फरवरी 2023 को भेजा गया है। इसकी एक कॉपी पेंशनर को भी भेजी हुई है। सब्जेक्ट देखिए, sanction for Recovery from pension in respect of, यहाँ पे पेंशनर का नाम आप देख पा रहे हैं, यानी उनकी पेंशन में से चार लाख अठहत्तर हजार दो सौ छियालीस रुपये की Recovery करनी है। अब इस लेटर की बॉडी को आप समझें। The basic pension of the above pensioner has been reduced from 23,272 to rupees 20,034 due to the change in rank oblique group. यानी इन पेंशनर की जो पेंशन है वो तेईस हजार दो सौ बहत्तर रुपये से बीस हजार चौंतीस रुपये हो चुकी है इनकी रैंक या ग्रुप में बदलाव के कारण।
A total recovery of four lakh seventy eight thousand two hundred forty six is to be initiated against the pensioner for overpayment of pension to the pensioner from July 14 to February 23. We therefore request you to approve sanction to recover the overpaid pension from the pensioner with immediate effect. यानी चार लाख अठहत्तर हज़ार दो सौ छियालीस रुपये की Recovery इनकी करनी है जुलाई चौदह से लेके फरवरी 2023 तक। क्यों करनी है कि इनकी रैंक या ग्रुप में बदलाव हो चुका है। अब ये बदलाव कैसे हुआ वो मैं आगे आपको बताऊंगा। इन्होंने सैंक्शन मांगा है, अप्रूवल मांगा है पीसीडीए पेंशन प्रयागराज से कि चार लाख अठहत्तर हज़ार दो सौ छियालीस रुपये की Recovery करनी है। और इस लेटर की कॉपी आप नीचे देख पा रहे हैं, पेंशनर को भी गई है। अब मैं आपको बताता हूं O R O P one table कि इनका क्या कारण रहा कि पीसीडीए से अप्रूवल मांगी जा रही है चार लाख अठहत्तर हज़ार रुपये को रिकवर करने की। सबसे मेन कारण साथियों इनका रहा कि जो O R O P one में इनकी पेंशन फिक्स करी गई, ये एक हवलदार और इक्विवेलेंट रैंक के हैं जो इनकी पेंशन निकल के आई है उसके मुताबिक, और इनकी क्वालिफाइंग सर्विस है 20 साल। तो जब O R O P one में इनकी जो पेंशन फिक्स करी गई थी वो सात हज़ार सात सौ पंचानवे रुपये करनी थी ट्वेंटी ईयर्स क्वालिफाइंग सर्विस की, उसकी जगह इनकी एक्स ग्रुप की जो पेंशन है नौ हज़ार पचपन रुपये वो फिक्स कर दी गई। यानी ग्रुप वाई की जगह जो पेंशन सात हज़ार सात सौ पंचानवे रुपये O R O P one में फिक्स करनी थी, उसकी जगह ग्रुप एक्स की पेंशन नौ हज़ार पचपन रुपये फिक्स कर दी गई। और यही पेंशन एक जनवरी 2016 से रिवाइज होके 2.57 के फैक्टर के मुताबिक बढ़ गई और ये पेंशन बढ़ी हुई लेते रहे, साथ में इनको डियरनेस रिलीफ भी मिलता रहा। अब मैं आपको कैलकुलेशन बताऊंगा, आप यहां से दोनों आंकड़े देख लें, वाई ग्रुप की 7795 और एक्स ग्रुप की 9055। अब यहां पे आप देखें, एक्स ग्रुप की जुलाई 2014 में पेंशन थी नौ हज़ार पचपन रुपये और 1 जनवरी 2016 से यानी सातवें पे कमीशन में 2.57 के फैक्टर से पेंशन रिवाइज होकर तेईस हज़ार दो सौ बहत्तर रुपये पर मंथ हो गई।
और यही आंकड़े आपने लेटर में देखे होंगे कि अभी वो पेंशन तेईस हज़ार दो सौ बहत्तर की ले रहे और उनकी पेंशन को रिड्यूस करके बीस हज़ार चौंतीस से जुलाई चौदह से फिक्स करना था, इसलिए Recovery बन रही है। और इस प्रकार वाई ग्रुप की आप जुलाई चौदह में seven thousand seven hundred ninety five जो पेंशन थी, उसको सातवें पे कमीशन के फैक्टर 2.57 से मल्टीप्लाई करने पर बीस हज़ार चौंतीस रुपये ही बन रही है। अब इनकी पेंशन का रिवीजन नहीं, रिडक्शन करना है। तेईस हज़ार दो सौ बहत्तर से बीस हज़ार चौंतीस। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि नौ हज़ार पचपन और सात हज़ार सात सौ पंचानवे, यानी जो एक्स ग्रुप की पेंशन है उसमें से पहले वाई ग्रुप की पेंशन को जुलाई चौदह से लेके दिसंबर पंद्रह तक यदि कैलकुलेट करें तो पर मंथ बारह सौ साठ रुपये का डिफरेंस आ रहा है और कुल मंथ हो रहे हैं एटीन। इस प्रकार इनकी जो Recovery बन रही है बाईस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये। उसके बाद सातवें पे कमीशन के रिवीजन के अनुसार जनवरी 2016 से फरवरी 2023 तक इनकी पेंशन का यदि Recovery का कैलकुलेशन करें तो तेईस हज़ार दो सौ बहत्तर में से बीस हज़ार चौंतीस को निकालें तो पर मंथ इनकी पेंशन कम होगी, वो होगी तीन हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये और कुल महीने हैं एटी सिक्स। इस प्रकार two lakh seventy eight thousand four hundred sixty eight. अब हम इन दोनों आंकड़ों को जोड़ दें तो कुल मिलाकर जो पेंशन बन रही है, जिनकी Recovery होनी है, वो है तीन लाख एक हज़ार एक सौ अड़तालीस रुपये। अब इसके ऊपर डियरनेस रिलीफ को जोड़ें तो कुल मिलाकर चार लाख अठहत्तर हज़ार दो सौ छियालीस रुपये की Recovery जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लेटर में दिखाई हुई है उतनी बनती है। तो इस प्रकार आपने देखा होगा, यही आंकड़े इस लेटर में दिए हुए हैं कि इनकी पेंशन का तेईस हज़ार दो सौ बहत्तर रुपये से रिडक्शन करके बीस हज़ार चौंतीस रुपये करना है, क्योंकि ये एक वाई ग्रुप के पेंशनर थे, बीस साल इनकी क्वालिफाइंग सर्विस थी और हवलदार और इक्विवेलेंट इनकी रैंक थी, लेकिन इनकी पेंशन जुलाई 2014 में वाई ग्रुप में ना होके एक्स ग्रुप में कर दी गई। अब इसमें पेंशनर की कोई गलती नहीं है, लेकिन अब इनका जो पेंशनर का भारी भरकम पेंशन का अमाउंट का Recovery किया जाएगा तो इनके लिए एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी। अब इन पेंशनर के लिए एक हिदायत, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और भारत सरकार और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के ये ऑर्डर्स है कि दो साल से पुरानी Recovery नहीं कर सकते। अब इनके लिए ये पेंशनर हो तो अपनी writ petition armed forces tribunal और उससे अपर जो कोर्ट्स है उनमें डाल सकते हैं, तो इनकी Recovery रुक सकती है।
अब सभी पेंशनर्स के लिए हिदायत, आप भी अपना सातवें पे कमीशन का O R O P one का जो रिवाइज्ड यानी कोरिजेंडम पीपीओ है वो चेक कर लें कि कहीं ऐसा तो ना हो कि आप अलग ग्रुप से संबंध रखते हैं और आपकी जो पेंशन फिक्स करी गई है वो दूसरे ग्रुप में फिक्स कर दी गई। इसमें ऐसा भी हो सकता है कि कोई एक्स ग्रुप का पेंशनर हो और उसकी पेंशन को वाई ग्रुप में फिक्स कर दिया गया हो तो उनको और चार पाँच लाख रुपए का एरियर भी मिल सकता है। लेकिन कोई ऐसा पेंशनर है जो वाई ग्रुप से बिलोंग रखता हो और उसकी पेंशन एक्स ग्रुप में फिक्स कर दी गई है तो उनके लिए ये दुविधा हो सकती है। तो ये लेटर पीसीडीए को जा चुका है और सर्कुलेट होते होते मेरे पास पहुंचा। इसके ऊपर जब डीपली विश्लेषण और इसके तथ्यता को जांचा तो सामने निकल आया कि वाई ग्रुप के एक पेंशनर की एक्स ग्रुप में पेंशन फिक्स कर दी गई और अब Recovery के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने लेटर भी निकाल दिया। तो साथियों, ये छोटी सी जानकारी मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको दी। जानकारी आपको अच्छी लगी और लाइक और इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि दूसरे पेंशनर भी अपने पेंशन रिवीजन को जांच सके कि उनकी पेंशन का फिक्सेशन सही हुआ है या गलत हुआ है। तो अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।